Hello everyone, welcome to my channel triple five tarot. I hope आप सभी अच्छे एंड पॉजिटिवली सोच रहे हैं। तो जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका दिल से धन्यवाद, thank you so much. Reading current energies के लिए कि करंट एनर्जी में लोग आपके बारे में क्या सोच रहे हैं वो जानने की कोशिश करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं रीडिंग। एनर्जीज पहले देखेंगे कि आज कल हाल फिलहाल में एंजल ऑफ बैलेंस <laughs> सामने से आया है। हाल फिलहाल में अगर लोगों ने आपको देख रहे हैं या देखते हैं या काफ़ी अरसे के बाद देख रहे हैं हाल फिलहाल में, तो क्या सोच रहे हैं? डिसीट, ओहो, हार्ट ब्रेक और जर्नी। फाइव कार्ड्स लूँगी और thirty one don't value. Bottom of deck है the all tied up. So I hope आपको कार्ड्स दिख रहे हो। तो हाल फिलहाल में लोग आपको देख रहे हैं तो एनर्जी जो फील हो रही है आपकी वो है कि लोगों को पता पता है या चल चुका है कि आप हार्ट ब्रेक से गुजरे हो, बहुत बड़े धोखे से गुजरे हो, क्योंकि आपके ना फेस पे वो वैल्यू, मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पास्ट की एनर्जी थी एक, जो लोग जानते हैं आपको कि किसी दर्द से गुजरे हैं आप, एक हार्ट ब्रेक सिचुएशन से, मतलब ये दिल ने पूरी तरह बीच में ऐसा चीर के रखा हो, ये एनर्जी है, इससे आप गुजरे हो। और लोगों को या तो पता है कि ये इस एनर्जी में हो आप, कि किसी ने बहुत बड़ा धोखा दिया है, मतलब आपके फेस पे लिटरली दिखता है कि या दिखता था कि आप बहुत बड़े पेन से गुजरे हो, बहुत बड़े धोखे से, इस कदर कि आप जैसे सुन हो गए हो, सुन मतलब एक सदमे की एनर्जी फील होती है, आपको समझा ही नहीं कि क्या हुआ क्या नहीं, और जिस तरह से दिल टूटा है, जैसे दो टुकड़े हो गए हो, तो वो एनर्जी ना आपको बहुत ज़्यादा चीर के रख गई। आपको लगेगा कि बस ना यूनिवर्स ने जैसे ने मुझे ये क्या सज़ा दी है और किस बात की सज़ा दी है।
ये आप सोचते रह गए। हो सकता है कि आपका बर्थ डेट या भाग्यांक या मूलांक, बर्थ डेट वगैरह कुछ ऐसा है कि पच्चीस नंबर हो सकता है, birth date nine number, twelve number, two number, four number, thirty one number, thirty thirty thirteen number, seven number, four three five, ये रिलेटेड कुछ हो सकते हैं। लोगों ने देखा है कि आपके साथ धोखा हुआ, आपने एक बहुत बड़े हार्ट ब्रेक ब्रेक से गुजर रहे, या तो आप गुजर रहे हैं वो जो लोग देख पा रहे हैं, और इस चीज़ से ना बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं, इस चीज़ से बाहर निकल रहे हैं। आप बहुत बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो रहे हैं। हो सकता है कि लोग आपको ऑब्जर्व करें कि आप डेली जो भी आप पूजा पाठ है या फिर कहीं पे ना रेगुलरली मंदिर मस्जिद या चर्च जाना, या फिर ऐसा कुछ है ना कि मतलब हमेशा स्पिरिचुअल रहने की आ, आ, मतलब कोशिश करना कि जहाँ पे आपको मतलब दिख रहा है कि लोगों को कि आप ना बहुत बड़ा एक चेंज आया आप में, जैसे कि कुछ बहुत बड़े तूफान से गुजर रहे हैं आप, गुजर रहे हैं या गुजर चुके हैं। अभी आपका पूरा कंसंट्रेशन है ना आपके ऊपर है कि आप अपने करियर, अपनी फैमिली, अपने जो भी मतलब बेसिकली फाइनेंसेस पे आपका पूरा कंसंट्रेशन है कि आपको लग रहा है कि कुछ चीज़ें बिखर रही हैं, वो ठीक है, मतलब दिल का दर्द एक साइड में रह गया, लेकिन कुछ चीज़ें जो सही करना या उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना भी ज़रूरी है। तो आप बहुत बड़ा दिल पे पत्थर रख के, बहुत बड़ा दिल पे पत्थर रख के अपने आप को ना मोटिवेट करने में लगे हो कि अपने करियर, अपने जॉब, अपने बिजनेस, अपने फाइनेंसेस, फैमिली, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हो कि आप कैसे समेटा जाए, क्या हो सकता है। आपके अंदर बहुत तूफान है, बहुत दर्द है, सब कुछ है, लेकिन उस खामोशी में, उस खामोशी में उस दिल को, दिल के दर्द को ना जैसे दफन कर दिया हो अंदर, और अपने आप को बाहर नॉर्मल दिखाने की बहुत कोशिश चल रही है, लेकिन लोग देख पा रहे हैं क्योंकि वो दर्द है ना, वो आंखों में झलक रहा है, आंखों में। आप बहुत कोशिश करें और इसमें ना लोग भी फील करते हैं कि मतलब दुआएं देते हैं कि आपके साथ अच्छा हो, क्योंकि समा ऐसा फील हो रहा ना कि लोग जानते हैं कि आप एक ना एक अच्छे सोल हो, एक प्योर एनर्जी हो, कि आपके साथ हुआ गलत हुआ ठीक है, बट आपके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था, पहली बात। और दूसरी बात ऐसा लगता है कि बस अभी आपके साथ सही हो जाए, सही हो जाए, आपको इस तकलीफ़ से छुटकारा मिल जाए, आपको कुछ मतलब ये सब चीज़ों का एक ना मुश्किलात है उसका हल मिल जाए, आपके पास खुशहाली आ जाए, आपके पास खुशी आ जाए, आपका सब कुछ ना जैसे ठीक हो। ऐसे लोग दुआएं भी देते हैं। कुछ लोग हैं कि आ, है, जलने वाले लोग भी हैं नो डाउट, बट कुछ लोग ऐसे हैं कि जो आपको लिटरली दुआ दे रहे हैं कि बस आपके साथ हुआ ना, क्योंकि जो हुआ है, दो कार्ड्स ऐसे आए ना कि जिस तरह से आपके साथ हुआ है ना कि वो जितना दर्द आपकी आंखों में झलक रहा है वो बहुत मतलब बेदर्द कर रहा है, बेदर्द कर रहा है। तो इसके लिए लोग सोच रहे हैं कि अच्छा हुआ कि आप अपने ऊपर कॉन्सेंट्रेट कर रहे हो, अच्छा हुआ आप स्पिरिचुअल हो रहे हो, तो आपके दिल को सुकून मिले और आपकी लाइफ में जैसे खुशियाँ लौट आए, आपकी लाइक जो भी इच्छा है, आपके साथ जो भी गलत हुआ है वो सही हो जाए, वो वाली जैसे ना लोगों की दुआ रहती है, ये वाली फीलिंग है। आप पेशेंस रखे हुए हो, वो पेशेंस लोगों को दिखता है कि जितना जितना भी तकलीफ़ है लेकिन फिर भी आप अपने आप को ना मजबूत बना रहे हो, दिखा रहे हो। हो सकता है कि आप किसी लाइक जहाँ जिस वजह से जिस तरीके से आपके साथ दिल टूटा है, तो ऐसा लग रहा है कि आप कहीं नया जॉब चेंज या करियर चेंज कुछ करने की कोशिश कर रहे हो कि यहाँ से निकल के किसी दूसरी जगह पे जाए। ये बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आप वो सोच रहे हो, तो लोगों को वो भी दिख रहा है कि आप यहाँ से बाहर निकलना चाहते हो, जो भी चीज़ है उसके लिए आप बहुत मेहनत कर रहे हो और वो भी दिख रहा है। Let's see cards क्या कहते हैं। <clears throat> Three of Pentacles, Three of Cups, the Empress, Ace of Pentacles और Queen of Cups. Bottom of deck है द सन. मुझे <laughs> लोग क्या सोच रहे हैं इससे ज़्यादा ना ऐसे कार्ड्स आए कि लोग आपके बारे में क्या अच्छा सोचना चाहते हैं या क्या दुआएं दे रहे हैं, ऐसे कार्ड्स निकले, ऐसा फील हुआ है। क्योंकि आप खुद जानते हैं जो एनर्जीज़ की मैं बात की है कि जो एनर्जी आपकी चल रही है वो मुझे ऐसा लगा कि यही एनर्जी डेफिनेटली चल रही है और लोगों को वो दिख रहा है। और ऐसा लग रहा है कि जो भी अभी मैंने अभी जस्ट मैंने आपको कहा ना कि लोग चाहते हैं कि आपके साथ जैसे ना सब ठीक हो जाए वगैरह सब कुछ, ऐसा लग रहा है कि ये सारी चीज़ें आपके साथ हो जाए, ये एक्शन कार्ड लाइक आपके लिए यूनिवर्स क्या एक्शन लेगी या उन आपके साथ क्या अच्छा होगा, ये जैसे निकल के आया हो। खैर लोग आपके बारे में सोचते हैं कि आप ना बहुत ज़्यादा टीम वर्क में बिलीव करते हो और टीम में कैसे मैनेज करना है, कैसे किसी के साथ मतलब यार टीम मैनेज करना भी एक बहुत बड़ी बात होती है कि बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे अलग अलग सोच के रखने वाले होते हैं, तो उस चीज़ को इतने सारे डिफरेंट चीज़ों को एक साथ समेटना बहुत आ, मुश्किल काम होता है।
वो आप अच्छे तरह से जानते हो। इवन आपके घर में कोई फैमिली फंक्शन में होगा, फैमिली फंक्शन होगा ना, तभी भी आप उस चीज़ को ना बहुत अच्छे से मैनेज करते हो कि किसको क्या काम और आ, कौन सा काम करना है। और मतलब ओवरऑल एक आपकी जो एनर्जी है ना बहुत ज़्यादा एक कोलैबोरेटिव है, लोगों को दिखता है। शायद लोगों ने आपको किसी फंक्शन में देखा हो, ऑफिस में काम करते हुए देखा है, आपके रोल्स देखे हो कि आप लोगों को दिखता है कि आप ना बहुत अच्छे टीम प्लेयर हो, टीम मैनेजमेंट हो और इनफैक्ट लीडर भी हो, टीम लीडर भी हो, अच्छे पोजीशंस पे हो। मैनेज करना आपको अच्छा आता है कि लोगों को बहुत बड़ा एक चीज़ होता है, बहुत लोग होते हैं, बहुत बड़ा फंक्शन हो, वहाँ पे आपको मैनेजमेंट बहुत अच्छे से आता है। आप दोस्तों के दोस्त हो, और जैसे कि आप किसी फंक्शन में एंटर किए फंक्शन में एंटर किए तो आप उस जो फंक्शन की या पार्टी की ना शान बढ़ा देते हो, जान बढ़ा देते हो, उस पार्टी में जान लाते हो या इस फंक्शन में जान लाते हो। हो सकता है कि आप अच्छे डांसर हो, डांस होता आ, करते हो या फिर सिंगिंग अच्छे करते हो। स्पेशली मुझे डांस लग रहा है जहाँ पे आप ना बहुत ज़्यादा एक ऐसे एनर्जी में आते हो कि जैसे कि ना उस माहौल को एकदम खुशनुमा फील हो जाता है आपको। मतलब आप दोस्तों के दोस्त हो, दोस्तों के दोस्त हो। आपकी एनर्जी ऐसे ना कि जो भी है ऐसे ना कि बहुत मेहनत है, बहुत मेहनत है, सब कुछ ऐसा लक का पार्ट नहीं है आपके नसीब में। आपने जो भी अभी तक अचीव किया है हर चीज़ है ना, जैसे कि ना आपकी अभी अगर पोजीशन है अच्छी, मैनेजमेंट पोजीशन है या फैमिली में भी आपकी एक वैल्यू है, तो वो हर चीज़ है ना वो आपकी मेहनत की है। आज जो भी आपका एक रुतबा है, एक फैमिली में रिस्पेक्ट है या फिर समाज में रिस्पेक्ट है, हर चीज़ ना जैसे आपकी मेहनत की नतीजा है, क्योंकि उसके लिए आपने बहुत कुछ सहा है, बहुत कुछ किया है। ऐसा नहीं कि लिफ्ट से ऊपर गए, आप बहुत सीढ़ी चढ़ के ही ऊपर गए हैं। आप फाइनेंसेस के मामले में आपके डिसीजन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग, कि आप फोकस्ड हैं कि आपके आपको क्या चाहिए, आपकी सोच क्या है, हर चीज़। मुझे लगता है ना इन्वेस्टमेंट रिलेटेड डिसीजंस या फिर आप हो सकता है कि प्रॉपर्टीज़ के लिए लकी हो बहुत ज़्यादा। आपकी आ, हो सकता है कि आप पैदा होने के बाद आपके घर में प्रॉपर्टीज़ के बहुत अच्छे योग आए, नया घर बना हो, वो भी चांसेस है, या फिर आपकी शादी के बाद ऐसे योग बने हैं, या या फिर ऐसा मतलब जैसे मैंने कहा ना कि जिनकी शादी नहीं हुई है उनको ऐसा लगा कि शादी के जैसे आप पैदा हुए हैं या आप कुछ एज के बाद आपके पेरेंट्स को प्रॉपर्टी का योग आया हो, या फिर शादी के बाद आपके स्पाउस को वो प्रॉपर्टी का या एक ना एक अलग ही फाइनेंशियल अबंडेंस उनको फील हुआ हो। ये मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चांसेस फील हो रहे हैं कि जैसे कुछ होता है ना कि लक होता है कि जैसे ही वो बच्चा पैदा होता है तो घर में ना एक अजीब सा फाइनेंशियल अबंडेंस आता है, या फिर कुछ ऐसे योग बनते हैं जिससे नई नई चीज़ें बनती जाती है, फाइनेंसेस में इम्प्रूवमेंट होती है, ऐसा कुछ चीज़ मुझे आप में दिखती है।
आप ना बहुत ज़्यादा ना एक कमिटेड पर्सन हो, कमिटेड। इवन आपकी जो जॉब हो, करियर, बिजनेस या फिर रिश्ते में भी आप ना कमिटमेंट देना पसंद करते हो, कमिटेड रहना पसंद करते हो, कमिटमेंट देना नहीं, सॉरी, कमिटेड रहना पसंद करते हो। आपको ना ऐसे ऐसा होता है ना लेट मतलब हैंकी पैंकी रिश्ते जो लाइक चलते हैं तो चलने दो, या फिर ऐसे ऐसे आपको पसंद नहीं है। इसीलिए ऐसा है ना कि शायद ऐसा फील हुआ ना कि जब आपका दिल टूटा है, आपके साथ जो धोखा हुआ है, क्योंकि आपकी एनर्जी इतनी प्योर एंड क्लीन सोल है ना, जैसे मेरे मुझे ना समूह ऐसा फील हो रहा है ना कि दो कार्ड्स मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली फील हो रहे हैं। एक तो स्पिरिचुअल मैच्योरिटी, कि जहाँ पे ये सब कुछ जो हो रहा है ये आपकी एक स्पिरिचुअल अवेकनिंग के लिए हो रहा है, और दूसरा कार्ड जो मुझे नज़र आ रहा है सेक्रेड वुमन, कि जैसे आप जिस तरह से एकदम एक ना इतने इनोसेंट और इतने इतने रहम दिल और इतने लविंग केयरिंग हर चीज़ में, लाइक फैमिली हो, दोस्त हो या फिर नेबर्स हो, हर चीज़ में आप इतना लविंग केयरिंग और अंडरस्टैंडिंग होते हो ना कि लोगों को वो दिखता है, बहुत अच्छा लगता है। इसके लिए जब आपके साथ ये हुआ है ना तो लोगों ने आपका जो ये रूप भी देखा है और अभी जो दिख रहा है तो वो फील हो रहा है कि आप तो ऐसे हैं, आप ऐसे बन गए हो, तो ऐसा लग रहा है कि आपके साथ सब कुछ ठीक हो जाए, कि आपके लाइफ में सन आ जाए, सन आ जाए। आप जहाँ पे भी जाते हो ना, ऐसा लगता है ना कि अचानक से ऐसे ना गए हो और भले आपके मन में दिल में कितना भी अंधेरा हो, लेकिन आप जब जाते हैं किसी से बात करते हैं तो उसमें उजाला क्रिएट करते हो। आप किसी को इतना अच्छे से मोटिवेट करते हो या कितना दिलासा देते हो, कितना सॉल्यूशंस देते हो कि सामने वाला ना बहुत अच्छा फील करता है कि ठीक है कि चलो लाइफ में प्रॉब्लम्स है लेकिन इसका सॉल्यूशंस भी है, ये वाली फीलिंग आ जाती है। हो सकता है कि आप किसी, मुझे लगता है ना समहाउ फील हो रहा है कि आप डांस हो या सिंगिंग हो, किसी चीज़ में ना, स्पोर्ट्स में या कुछ भी, आपने कोई ट्रॉफीज़ वगैरह जीती है काफ़ी, ये मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली फील हो रहा है। ट्रॉफीज़ भी जीती है आपके पास, ऐसे लाइक अवार्ड्स या फिर रिकग्निशन, रिवॉर्ड्स एंड रिकग्निशन काफ़ी ज़्यादा है। ऑफिस में भी शायद मिले होंगे कि बेस्ट एम्प्लॉई और ये काइंड ऑफ जो होता है ना, वो अवार्ड्स भी आपको मिले होंगे। ये वाली फीलिंग है। आप अपने करियर के लिए बहुत ज़्यादा सीरियस हो, अपने कमिटमेंट जो भी आपने अगर ना एक बार बोल दिया तो मैं खुद की भी नहीं सुनता वाली चीज़, मतलब जो भी कमिटमेंट दिया ना उसके लिए आप हर हाल में खड़े रहते हो, वो वाली एनर्जी फील होती है। वो लोगों को दिखता है कि आप बहुत ज़्यादा में ट्रस्टवर्दी इंसान हो, ट्रस्ट किया जा सकता है, भले आप कितने भी दुख में हो, दुख से लेंगे लेकिन गलत नहीं होने देंगे।
तो बर्थ डेट जैसे मैंने कही थी, वैसे लगता है कि आप आप कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस हो सकते हो, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, टॉरस स्ट्रांगली हो सकते हो आप। बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली फील हो रहा है, एक तो टॉरस फील हो रहा है, या फिर आप लियो हो सकते हो, कैंसर हो सकते हो साइन में, और कर्क राशि, जेमिनाई हो सकते हो, जेमिनाई मिथुन राशि हो सकते हो। एक क्वीन ऑफ कप्स देख के मुझे फील हो रहा है ना कि आप जैसे सेक्रेड वुमन, लाइक ना, भले आप मेल है लेकिन आपकी एनर्जी ना एक अलग ही स्पिरिचुअल और एक एक इनोसेंट और एक क्या बोलते हैं हमारे मलयालम में पाव करके जो वर्ड है वो एकदम वो फील हो रहा है मुझे, पाव मतलब। Let's see कि <laughs> आपको भी लगता है कि लोग ऐसे ही बातें करते हैं कि आपको देख के, या फिर ऐसा ही है क्या? लेट्स आप बताइए ज़रूर। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you universe, thank you universe, thank you universe.